भारत का पहला सौर मिशन आदित्य एल1 शनिवार यानी 6 जनवरी को अपनी अंतिम गंतव्य कक्षा में सफलतापूर्वक स्थापित हो गया। ये सूर्य पृथ्वी चंद्रमा प्रणाली के एल1 की हेलो ऑर्बिट में पहुंच गया। आदित्य एल1 अपने साथ सात पेलोड लेकर 126 दिन तक 15 लाख किलोमीटर की यात्रा करने के बाद अपनी मंजिल में पहुंचा है। बता दें कि इसे 2 सितंबर को लॉन्च किया गया था। इसरो के दावे के मुताबिक मिशन अब एल1 पॉइंट से बिना किसी ग्रहण के लगातार सूर्य से रिलेटेड स्टडी कर सकेगा। इसके साथ पेलोड को इस तरह डिजाइन किया गया है कि वे सूर्य की परतों, फोटोस्फीयर, क्रोमोस्फीयर और सबसे बाहरी परत का इलेक्ट्रोमैग्नेटिक पार्टिकल और मैग्नेटिक फील्ड डिटेक्टर्स का इस्तेमाल करते हुए निरीक्षण करेंगे। ऐसे में आज के इस वीडियो में आइए जानते हैं कि आखिर आदित्य एल1 मिशन में यूरोपीय अंतरिक्ष एजेंसी यानी ईएसए की क्या भूमिका है। ईएसए की ऑफिशियल वेबसाइट के हवाले से एचटी ने अपनी एक रिपोर्ट में बताया है कि European Space Agency दो प्रमुख क्षेत्रों में आदित्य एल1 मिशन को सक्रिय रूप से सहायता कर रही है। इसमें इसरो की सहभागिता से गहन अंतरिक्ष संचार सेवाएं प्रदान करना और साथ ही महत्वपूर्ण उड़ान गतिशीलता सॉफ्टवेयर को मान्य करना शामिल है। इसरो के ईएसए सेवा प्रबंधक और क्रॉस सपोर्ट संपर्क अधिकारी ने बताया कि आदित्य एल1 मिशन के लिए हम ऑस्ट्रेलिया, स्पेन और अर्जेंटीना में अपने तीनों 35 मीटर डीप स्पेस एंटेना से सपोर्ट कर रहे हैं। इसके साथ ही ईएसए अंतरिक्ष अभियानों में संचार के महत्व पर जोर देता है। ईएसए के मुताबिक ग्राउंड स्टेशन के समर्थन के बिना वैज्ञानिक डेटा प्राप्त करना, अंतरिक्ष यान की सुरक्षा सुनिश्चित करना और उसके ठिकाने का निर्धारण करना असंभव होगा। ऐसे में ईएसए आदित्य एल1 के लिए ग्राउंड स्टेशन सेवाएं का प्राइमरी प्रोवाइडर है, जो कि मिशन को विभिन्न चरणों के माध्यम से लॉन्च करने में काफी सहायता करने के लिए प्रतिबद्ध है, जिसमें अगले दो वर्षों में प्रत्येक दिन कई घंटों तक नियमित संचालन के दौरान अहम लॉन्च और प्रारंभिक ऑर्बिट फेज एल1 की यात्रा, कमांड के ट्रांसमिशन को सक्षम करना और साथ ही आदित्य एल1 से वैज्ञानिक डेटा प्राप्त करना शामिल है। तो अभी के लिए केवल इतना ही। ऐसी ही जानकारियों के लिए बने रहिए हमारे साथ इंडिया न्यूज़ हरियाणा पर। नमस्कार।